मोबाइल से बैंक अकाउंट खोलने के लिए सबसे पहले आपको ये ऐप को डाउनलोड करना पड़ेगा। तो चलिए प्ले स्टोर पे जाते हैं, फिर वहाँ पे सर्च करना पड़ेगा I P P B mobile banking. तो हम यहाँ पे पहले सर्च कर लेते हैं, फिर उसके बाद आगे बताते हैं क्या करना है। तो जैसे ये सर्च करिएगा इस तरह का आएगा, तो इसको डाउनलोड करके ओपन कर लेना है। तो हम ओपन कर लेते हैं। उसके बाद अलाउ मांगेगा, अलाउ कर देना है। फिर उसके बाद आगे बताते हैं क्या करना है। फिर उसके बाद आपका है पहले से तो लॉगिन करना है, नहीं तो फिर क्रिएट अकाउंट पे क्लिक कर देना नीचे। तो यहाँ पे क्लिक कर देंगे। फिर उसके बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर और pan card नंबर यहाँ पे डाल देना। आपके पास है तो डाल दीजिए pan card, नहीं तो छोड़ सकते हैं। तो यहाँ पे हम डाल देते हैं पहले। फिर उसके बाद यहाँ पे सबमिट पे नीचे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे पहले हम डाल के सबमिट कर देते हैं, फिर उसके बाद आपको आगे बताते हैं। तो यहाँ पे फिर कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है, तो कंटिन्यू कर देना है। फिर उसके बाद आपके मोबाइल पे जो नंबर अभी इंटर करिएगा वहाँ पे ओटीपी आएगा, तो ओटीपी आपको यहाँ पे फिर डाल देना है। तो ओटीपी हम थोड़ा वेट कर लेते हैं ओटीपी आने का। फिर उसके बाद यहाँ पे ओटीपी डालने के बाद सबमिट कर देना है। अगर नहीं आता तो यहाँ पे आप रीजनरेट ओटीपी कर देंगे। यहाँ पे ओटीपी आ गया, ओटीपी हम यहाँ पे पहले डाल देते हैं। तो वहाँ देख सकते हैं account opening का आ चुका है, तो यहाँ पे सबमिट फिर कर देते हैं। फिर उसके बाद यहाँ पे आधार नंबर डालना है आपको, और फिर री इंटर आधार नंबर, हम यहाँ पे आधार नंबर अपना डाल देते हैं और री इंटर भी यहाँ पे कर देते हैं पहले आधार नंबर, फिर उसके बाद आगे बताते हैं। तो री इंटर करने के बाद यहाँ पे दोनों पे क्लिक करके अलाउ कर देना है, दोनों जो नीचे है क्लिक का, तो इसको क्लिक कर देना है और फिर सबमिट कर देना है। तो हम यहाँ पे सबमिट कर दिए। फिर उसके बाद आपके आधार में जो मोबाइल नंबर होगा उस पर ओटीपी आएगा। तो आप आधार में कैसे मोबाइल नंबर चेक करिएगा, तो नीचे लिंक है डिस्क्रिप्शन में, उससे आप मोबाइल नंबर चेक कर सकिएगा आधार में कौन सा। फिर ओटीपी यहाँ पे डाल देंगे, फिर उसके बाद सबमिट कर देना है। और इसका atm kaise apply करेंगे वो नेक्स्ट वीडियो में बता देंगे। फिर उसके बाद इस तरह का पेज आएगा, फिर पर्सनल इन्फॉर्मेशन पे ऊपर में क्लिक कर देंगे। फिर ऊपर में आपका आधार कार्ड और फोटो सब आ जाएगा। यहाँ पे मदर्स मिडल नेम मतलब माता का शादी से पहले का नाम ऊपर में भरना, फिर husband wife name, mother's name, फिर ईमेल आईडी, ये सब भर देना है। फिर उसके बाद सबमिट पे क्लिक कर देना है। फिर उसके बाद pan card का आएगा, इस पर क्लिक करना है। अगर सेम है तो सब सेव कर देना है इसे ही, नहीं तो आप एडिट कर सकते हैं। सेव कर देना। फिर नॉमिनी डिटेल, फिर यहाँ पे आप नॉमिनी का नाम डाल भी सकते हैं या बाद में डाल सकते हैं। तो यहाँ पे अभी हम डाल देते हैं नॉमिनी का नाम। तो यहाँ पे नाम पहले टाइप करना, फिर उसके बाद नॉमिनी का डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे डाल देना है। तो हम यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डाल देते हैं। फिर उसके बाद यहाँ पे रिलेशनशिप मतलब नॉमिनी आपके कौन है तो यहाँ पे डाल देना। तो हम फादर हैं तो हम फादर यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं। फिर उसके बाद आगे बताते हैं। तो हम यहाँ पे कर लिए।
फिर एड्रेस सेम होगा तो सेम पे क्लिक कर देना है, फिर सेव कर देना है। फिर उसके बाद एडिशनल इंफॉर्मेशन में आना है, यहाँ पे यहाँ पे मैरिड अनमैरिड सेलेक्ट कर लेना जो भी यहाँ पे, तो अनमैरिड हम कर दिए। फिर उसके बाद ऑक्यूपेशन, तो यहाँ पे आप जो भी है स्टूडेंट पे हम क्लिक कभी कर देते हैं। और यहाँ पे फिर इनकम आप डाल दीजिएगा, तो हम यहाँ पे अभी जीरो डाल देते हैं। फिर उसके बाद एजुकेशनल लेवल, तो यहाँ पे आप अपना एजुकेशनल लेवल डाल दीजिएगा, तो हम यहाँ पे अभी डाल देते हैं। फिर उसके बाद आगे करते हैं, कुछ भी अभी हम डाल देते हैं जैसे कि, और नीचे जो यस और नो का बटन है उस पर नो ही रहने देना है, उस पर कुछ नहीं करना है, यहाँ पे नो ही रहने देना है आपको हमेशा। फिर सेव कर देना है। फिर उसके बाद अकाउंट इन्फॉर्मेशन में जाइएगा, यहाँ पे फिर सिलेक्ट करना है पोस्टल या ऑनलाइन, मतलब आप पोस्टल पोस्ट ऑफिस के द्वारा चाहते हैं या ऑनलाइन सब चीज़, तो हम पोस्टल सिलेक्ट कर लेते हैं क्योंकि हमें फिर प्रिंट ना करवाना पड़े, पोस्ट ऑफिस से ही सारा चीज़ मिल जाए। फिर कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे तीन नंबर पे no I don't want to change D B T mapping, इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद एग्री पे क्लिक कर देना है, सेव क्लिक कर देना है। फिर उसके बाद यहाँ पे सारा टिक हो जाएगा। फिर उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। फिर उसके बाद mobile banking, S M S banking, miss call banking सारा अलाउ रहेगा। फिर आप अपना पूरा डिटेल देख लीजिएगा, नहीं तो अभी चेंज कर सकते हैं। फिर उसके बाद आपको सब सही है तो फिर कंफर्म पे कल क्लिक कर देना। अगर आपको कुछ अभी एडिट भी करना है तो कैंसिल पे क्लिक कर सकते हैं। तो pan card आपको बनाना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में वो भी लिंक है, pan card भी बना सकते हैं आप फ्री में। तो यहाँ पे फिर ओटीपी आएगा, तो ओटीपी यहाँ पे डाल देना है। तो pan card आप बना लीजिएगा, फिर उसके बाद यहाँ पे कर सकते हैं अप्लाई। तो pan card आप नीचे लिंक से बना लीजिएगा देख के आसानी से। तो यहाँ पे फिर डाल देना है, तो सबमिट पे क्लिक कर देते हैं ओटीपी डाल के। फिर उसके बाद यहाँ पे कस्टमर आईडी और अकाउंट नंबर आपको यहाँ पे मिल जाएगी। फिर गो टू होम पे क्लिक कर देना या स्क्रीनशॉट करके आपको रख लेना है। तो गो टू होम पे क्लिक कर दिए हैं। फिर उसके बाद लॉग इन नाउ पे क्लिक करना है। यहाँ पे account number, customer ID, date of birth और मोबाइल नंबर इंटर कर देना है। तो हम यहाँ पे पहले इंटर करके फिर उसके बाद क्लिक करिएगा तो यहाँ पे न्यू एम पिन और re enter M PIN, M PIN बना लेना है जो बार बार आपको लॉगिन ना करना पड़े। सेट एम पिन पे क्लिक करना है। फिर उसके बाद ओ टी पी आएगा, तो उसके बाद इससे ये होगा कि आपको जब भी लॉगिन करना होगा एम पिन डालिएगा, डायरेक्ट लॉगिन हो जाएगा, कोई ओ टी पी वगैरह का आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगा। फिर तो यहाँ पे ओ टी पी डाल के सबमिट फिर कर देना है। फिर उसके बाद लॉगिन हो चुका है तो लॉगिन पे क्लिक कर देना है। फिर उसके बाद एम पिन डाल के लॉगिन कर लेना है। तो एम पिन डाले यहाँ पे तो मेरा अकाउंट खुल चुका है, आप देख सकते हैं जीरो बैलेंस अभी है। इस तरह का आप अकाउंट आसानी से अपने मोबाइल से खोल सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। एटीएम बारे में हम बता देंगे नेक्स्ट वीडियो में।